नमस्कार दोस्तों, Science Of Tantra के astro stock market में मैं राजेश गोस्वामी आप लोगों का स्वागत करता हूं। <clears throat> पहले disclaimer, हमारे द्वारा बताई हुई जानकारी चाहे नब्बे प्रतिशत से भी ज़्यादा सही जाती हो, पर उन्हें अपने स्टॉक्स में अप्लाई करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह ज़रूर लें। मैं या मेरा channel किसी भी तरह के profit या loss की जिम्मेवारी नहीं लेता है और यही सेम disclaimer दोस्तों हमारी पेड सर्विस पे भी लागू होता है। जो भी व्यूवर्स हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, अगर उन्हें हमारे द्वारा बताई हुई जानकारी सही और सटीक लगे तो कृपया हमारे channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स एंड लाइक्स भी करें दोस्तों। और अगर आप हमारी पेड सर्विस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ईमेल कर सकते हैं triple nine one double zero five nine five Z at the rate Gmail dot com पर। Nifty, banknifty, gold, silver, down Nasdaq के प्रिडिक्शंस अवेलेबल हैं। सब में पोजिशनल काम करवाते हैं, सिर्फ निफ्टी के अंदर इंट्राडे एंड पोजिशनल दोनों काम करवाते हैं दोस्तों। तो अगर <clears throat> आप हमारी पेड सर्विस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ईमेल करें। Ten thousand rupees per month fees है, accuracy ninety percent and above है दोस्तों। अब हम बात करते हैं कि आज के बारे में हमने आप लोगों को कहा था कि मार्केट बाई ऑन डिप्स रहेगा, लेकिन दोस्तों मार्केट में डिप तो आया, लेकिन ऊपर में मार्केट नहीं सस्टेन कर पाई और वापस डाउन ही आ गई। तो आज की प्रिडिक्शन देखी जाए तो कुल मिला के हमारी गलत गई है। आइए अब हम बात करते हैं कल मार्केट में क्या रह सकता है। कल एक्सपायरी का दिन है, इसीलिए मार्केट में अप एंड डाउन दोनों मूवमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगी। आ, मैं ये कहूँगा कि अगर आप कॉल में हैं तो करंट एक्सपायरी से जो है निकल के, अब जो तीस जून की एक्सपायरी है इसमें से निकल के अगर मार्केट ऊपर को आती है, आपको अब नेक्स्ट मंथ की मंथली एक्सपायरी में जाना चाहिए। मार्केट बेशक बाई ऑन डिप का ही है, लेकिन एक बार दोबारा मुझे लगता है कि वो रिटेस्ट कर सकता है अपने लो को, तो बेहतर रहेगा कि आप अपने एक्सपायरी को थोड़ा सा टाइम दें, करंट एक्सपायरी में से निकल के मंथली एक्सपायरी में जाएं अगर मार्केट आपको अपसाइड में मिलता है तो, या फिर अपनी पोजीशंस को हेज रखें, क्योंकि अभी मार्केट इस स्थिति में है कि ये नीचे की साइड भी अपने लो को टेस्ट कर सकता है और वापस ऊपर की साइड भी भाग सकता है। पर कुल मिला के मार्केट में बाई ऑन डिप ही मानता हूं। अगर नीचे मार्केट में आपको मिलता है तो उसे आप बाई करके ही चलें, लेकिन समय ज़रूर रखें, मंथली एक्सपायरी में ही काम करें, वीकली एक्सपायरी में ना लें कोई भी पोजीशन, क्योंकि अभी ये कंसोलिडेट भी हो सकता है, तो आपकी पोजीशन ज़ीरो भी हो सकती है दोस्तों। और अपने स्टॉप लॉस का ख़ास ध्यान रखें।
चाहे आप पुट साइड में हो, चाहे आपकी कॉल साइड में हो, मार्केट अभी इसी तरह से दोनों साइड के प्रीमियम खाएगा, एक दिन अप एक दिन डाउन। और जिस तरह से कल मार्केट ने एक बार सीधा जो है पंद्रह सात सौ का हमें लेवल दिखाया और आज दोबारा मार्केट जो है नीचे में हमें चार सौ ब्रेक करके तीन सौ के लेवल पे लेके आ गया, दिखा दिया वो। तो यही मैं कह रहा हूँ कि वो दोनों साइड के प्रीमियम इसी प्रकार खाएगा। तो कोई <clears throat> अपनी प्रॉफिट्स को भी आप रेगुलरली बुक करते रहें या फिर अपने प्रॉफिट्स के होने के बाद उसे हेज ज़रूर कर दें ताकि आपके प्रॉफिट्स जो हैं वो सेफ रहें। हमें और हमारे चैनल को इतना प्यार देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। इससे भी अधिक प्यार आप लोगों ने हमारी पेड सर्विस को दिया, उसके लिए भी हम आपका तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद दोस्तों।